जय साथियों, आज है 28 सितंबर और आज की वीडियो में 28 सितंबर के सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों पर हम चर्चा करेंगे। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो में बने रहिए और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल जो है हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से और Teligram Cannel से डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए, जिन लोगों ने अब तक Teligram Cannel को ज्वाइन नहीं किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, वहाँ पर क्लिक करके इसको ज्वाइन जरूर कर लीजिए। और देखिए, जो लोग नए हैं वो चैनल को Subscribe करके वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। देखिए, आज का पहला प्रश्न है कि हाल के एक अध्ययन के अनुसार दुनिया भर में कौन सी प्रजाति सामूहिक रूप से लगभग 12 मिलियन टन शुष्क कार्बन का निर्माण करती हैं? तो देखिए, ये प्रजातियां आपकी हैं चींटी की। देखिए, जो चींटियां हैं दुनिया भर में चींटियों की संख्या लगभग 20 क्वाड्रिलियन या फिर 20,000 मिलियन आंकी गई है, इसको याद रखिएगा। और ये चीज़ जरूर याद रखिएगा कि जो चींटियां हैं ये जो है सामूहिक रूप से लगभग 12 मिलियन टन शुष्क कार्बन का निर्माण करती हैं। अगला कि हाल ही में खबरों में रहा ऑपरेशन मेघा चक्र किस संस्था से जुड़ा है? तो देखिए, ऑपरेशन मेघा चक्र जो है ये केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई यानी कि सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन से जुड़ा हुआ है। देखिए, ऑपरेशन मेघा चक्र है क्या? देखिए, ऑपरेशन मेघा चक्र के हिस्से के रूप में जो सीबीआई है इसने ऑनलाइन बाल यौन शोषण सामग्री के प्रसार के मामलों के संबंध में 19 राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश में कुल 56 स्थानों पर जो है हाल ही में तलाशी ली थी। और छापे के दौरान कुल 50 संदिग्धों के मोबाइल और लैपटॉप के अलावा अन्य उपकरण भी बरामद किए गए। तो याद रखिएगा, ऑपरेशन मेघा चक्र को शुरू किया था केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई ने, और इसके तहत जो है भारत के विभिन्न राज्यों में छापे मारे गए और वहां से बाल यौन शोषण सामग्रियों को जो है पकड़ा गया। अगला है कि सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम रिपोर्ट के अनुसार 2018 से 19 में भारत में किस राज्य का लिंगानुपात सबसे कम था? तो देखिए, 2018 से 19 के बीच में जो है उत्तराखंड में जो बाल लिंगानुपात है ये सबसे कम था, ठीक है। और देखिए, भारत के महापंजीयक के द्वारा जारी नमूना पंजीकरण प्रणाली सांख्यिकी रिपोर्ट 2020 के अनुसार उत्तराखंड का जन्म के समय जो लिंगानुपात है ये 844 था, जो कि देश में सबसे खराब स्थिति पर था। तो इसको जरूर नोट कर लीजिएगा। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य ने राख का उपयोग करके गैंडे के लिए एबोड ऑफ द यूनिकॉर्न नाम से एक स्मारक बनाया? देखिए, ये राख जो है जो इस्तेमाल की गई थी इस एबोड ऑफ द यूनिकॉर्न के निर्माण के लिए, तो ये राख गैंडों के जलाए गए सींग थी। तो पूरी स्टोरी क्या है? देखिए, हाल ही में जो असम राज्य है वहाँ पर राख का उपयोग करके गैंडे के लिए एबोड ऑफ द यूनिकॉर्न नाम से एक स्मारक बनाया गया। और देखिए, अभी हाल ही में जो असम के मुख्यमंत्री हैं हिमंत बिस्वा शर्मा, ठीक है, तो इन्होंने इसका उद्घाटन किया यानी कि इसको लॉन्च किया।
देखिए, असम सरकार के द्वारा जलाए गए गैंडों के सींगों को एकत्रित करके जो राख वहाँ से मिली थी तो उस राख को यूज़ किया गया और तीन गैंडों की मूर्तियों को असम के काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में भी हाल ही में जो है स्थापित किया गया और उसको लॉन्च भी किया गया। देखिए, एक साल पहले की घटना है, यानी कि 2021 की घटना है, जब विश्व राइनो दिवस पर असम की सरकार ने शिकारियों और अवैध व्यापारियों से संरक्षण अधिकारियों द्वारा एकत्र किए गए लगभग 2500 राइनो हॉर्न जलाए थे। देखिए, असम के काजीरंगा नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व में एक सींग वाले दुनिया के कुल पैंसठ फीसदी गैंडे रहते हैं और इस साल की शुरुआत में हुई गणना के अनुसार जो काजीरंगा नेशनल पार्क है असम का, तो देखिए यहाँ पर दुनिया के कुल 4014 एक सींग वाले गैंडों में से कुल 2613 गैंडे रहते हैं। तो ये जो अपडेट मैंने गैंडों के बारे में दी है इसको नोट कर लीजिएगा। लेकिन सबसे खास बात कि पिछले साल विश्व राइनो दिवस पर जो गैंडे के सींग जो अवैध रूप से पकड़े गए थे, जिनको जलाया गया था, तो उसकी राख को एकत्रित करके जो है गैंडे की मूर्तियां बनाई गई काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में, जिसको अभी हाल ही में असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने जो है उसको लॉन्च किया। कहाँ पर? काजीरंगा नेशनल पार्क में। देखिए, काजीरंगा नेशनल पार्क ये हर एग्जाम में छाया हुआ रहता है। पूछा जाता है कि भारत में एक सींग वाले गैंडे कहाँ पे पाए जाते हैं, तो ये काजीरंगा नेशनल उद्यान में जो है इनको संरक्षित किया गया है। और सबसे खास बात, दुनिया के लगभग पैंसठ फीसदी गैंडे जो है ये कहाँ पे रहते हैं, एक सींग वाले गैंडे काजीरंगा नेशनल पार्क में। ठीक है, अगला कि विश्व पर्यटन दिवस यानी कि वर्ल्ड टूरिज्म डे कब मनाया जाता है? देखिए, जो आपका विश्व पर्यटन दिवस है ये आपका 27 सितंबर को हर साल मनाया जाता है। और 2022 के विश्व पर्यटन दिवस यानी कि वर्ल्ड टूरिज्म डे की थीम है रीथिंकिंग टूरिज्म। देखिए, जो आपका विश्व पर्यटन दिवस है ये पहली बार 1980 में संयुक्त राष्ट्र विश्व व्यापार संगठन के द्वारा मनाया गया था, यानी कि जो आपका U N W T O है इसके द्वारा मनाया गया था, क्योंकि 27 सितंबर को ही जो है 1970 में जो आपका U N W T O है यानी कि संयुक्त राष्ट्र विश्व व्यापार संगठन है इसको मान्यता दी गई थी, तो इसलिए 27 सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है विश्व पर्यटन दिवस। और अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी? देखिए, हाल ही में जो आपकी जियोर्जिया मेलोनी है ये इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। इटली में अब तक कोई भी महिला प्रधानमंत्री नहीं बनी थी, तो इन्होंने एक रिकॉर्ड कायम किया है। याद रखिएगा कि जो आपकी जियोर्जिया मेलोनी है ये जो है इटली की पहली प्रधानमंत्री के रूप में हाल ही में चुनी गई हैं। देखिए, जो आपकी जियोर्जिया मेलोनी है ये ब्रदर्स पार्टी ऑफ इटली की नेता हैं और जो आपकी जियोर्जियो मेलोनी है इन्होंने भी हाल ही में इटली में हुए आम चुनाव में जीत हासिल की है और ये इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनने वाली हैं। इनकी सरकार दक्षिणपंथी विचारधारा की सरकार होगी और जबकि मेलोनी हैं ये इटली के इतिहास में सबसे कम उम्र की कैबिनेट मंत्री भी रह चुकी हैं, तो चेहरे से ही पता चल रहा है ये बहुत कम एज की हैं। अगला है कि जलदूत ऐप किस मंत्रालय के द्वारा विकसित किया गया है?
देखिए जो आपका जलदूत ऐप है इसको ग्रामीण विकास मंत्रालय ने लॉन्च किया है। देखिए जो ग्रामीण विकास मंत्रालय है इसने भारत के सभी गांवों में चयनित कुओं के जल स्तर का पता लगाने के लिए इस जलदूत एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। और इस एप्लीकेशन की मदद से ग्राम रोजगार सहायक वर्ष में दो बार मानसून पूर्व और मानसून के बाद जो चयनित कुएँ हैं उनके जलस्तर का जो है डेटा एकत्रित करेंगे कि किस कुएँ में कितना पानी एकत्रित है। ठीक है, तो जलदूत ऐप के बारे में याद रखिएगा, इसको क्यों लॉन्च किया गया है और इसको किसने लॉन्च किया है, ग्रामीण विकास मंत्रालय ने। अगला कि संयुक्त राष्ट्र द्वारा परमाणु हथियारों के पूर्ण उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए संयुक्त राष्ट्र के द्वारा परमाणु हथियारों के पूर्ण उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस को हम मनाते हैं 26 सितंबर को। देखिए जो आपका संयुक्त राष्ट्र है ये प्रतिवर्ष 26 सितंबर को परमाणु हथियारों के पूर्ण उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाता है। और इस दिवस को मनाने का उद्देश्य परमाणु हथियारों से मानवता के लिए उत्पन्न खतरे और उनके पूर्ण उन्मूलन की आवश्यकता के बारे में जन जागरूकता बढ़ाना है। और नौ प्रश्न की हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस शहर में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की एकीकृत क्रायोजेनिक इंजन निर्माण सुविधा का उद्घाटन किया? तो देखिए भारत की जो राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू, इन्होंने भी हाल ही में बेंगलुरु में जो है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की एकीकृत क्रायोजेनिक इंजन निर्माण सुविधा का उद्घाटन किया है। और देखिए एक खास बात और है, जो एकीकृत क्रायोजेनिक इंजन है तो इसकी जो निर्माण सुविधा है इसका उपयोग इसरो के द्वारा यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा अपने उपग्रह प्रक्षेपण कार्यों के लिए किया जाता है। और देखिए इसके साथ ही जो भारत की राष्ट्रपति हैं इन्होंने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड में राष्ट्रपति south zonal institute of virology की आधारशिला रखी, तो इसको याद रखिएगा। और नेक्स्ट है कि हाल ही में किस देश ने पूर्व अमेरिकी सुरक्षा शख्स एडवर्ड स्नोडेन को जो है अपनी नागरिकता प्रदान की? तो देखिए एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है एडवर्ड स्नोडेन, जो कि पूर्व अमेरिकी सुरक्षा शख्स रह चुके हैं। इनको रूस ने कहा कि आओ भैया हम तुमको अपना नागरिक बनाते हैं, ये इसलिए मुस्कुरा रहे हैं फोटो में। देखिए जो रूस के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, इन्होंने पूर्व अमेरिकी सुरक्षा शख्स एडवर्ड स्नोडेन को रूसी नागरिकता हाल ही में प्रदान की है। और ये जो है रूसी नागरिकता दिए जाने के रूप में सरकार के द्वारा सूचीबद्ध 75 विदेशी नागरिकों में से एक है। देखिए जो आपके एडवर्ड स्नोडेन हैं ये अमेरिकी राष्ट्रीय सुरक्षा एजेंसी के एक पूर्व कॉन्ट्रैक्टर हैं जो कि 2013 से रूस में रह रहे हैं और 13 से रह रहे हैं इसलिए इनको नागरिकता दी गई है। देखिए ये गोपनीय दस्तावेजों को लीक करने के बाद अमेरिका में जो है अभियोजन से बचने के लिए रूस में रह रहे हैं।
यानी कि अमेरिका का जो एक तरीके से कहा जाए जो गोपनीय दस्तावेज है, क्योंकि देखिए सुरक्षा सख्त रह चुके हैं, तो इन्होंने डाटा को लीक कर दिया था और इसलिए अमेरिका ने इनको जो है मारने के लिए दौड़ाया, तो ये रूस में जाके छिप गए, क्योंकि अमेरिका और रूस आमने सामने हैं इस समय यूक्रेन को लेकर, दोनों में दुश्मनी चल रही है। तो इसलिए रूस ने कहा कि आओ भाई तुमको हम नागरिकता दे रहे हैं, तुम और भी अमेरिका के बारे में बताओ क्या क्या उसकी कमजोरियाँ हैं। अगला है कि सॉरी अगला क्या है, अब जो है हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन पे, क्योंकि आज दस ही प्रश्न है। देखिए आज का पहला प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में किसे हॉकी इंडिया का अध्यक्ष बनाया गया बताइए। और नेक्स्ट है कि हाल ही में किस भारतीय महिला क्रिकेटर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया, नाम बताइए इनका। देखिए आप रिवीजन जरूर किया कीजिए पिछले दिन के प्रश्नों का, और देखिए रिवीजन ही आपको एग्जाम में सफलता दिलाता है, क्योंकि आज आप पढ़ते हैं और कल भूल जाते हैं, लेकिन आज आप जो पढ़ते हैं उसको अगर कल आप रिवाइज कर लेंगे तो आपको वो चीज़ कभी नहीं भूलेगी, एग्जाम में आपके सर पे लोड नहीं रहेगा। तो रिवीजन जरूर किया कीजिए, पिछले जितने भी वीडियोस हैं उनको बारी बारी करके देखते रहिए दिन भर। देखिए तीसरा प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में असम के किस राष्ट्रीय उद्यान को पर्यटकों के लिए फिर से खोल दिया गया, बताइए। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस देश ने चंद्रमा के निकट दुर्लभ लूनर क्रिस्टल और परमाणु ऊर्जा स्रोत की खोज की है, बताइए। और पांचवा कि भारत ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में एक कैलेंडर वर्ष में सबसे अधिक टी ट्वेंटी मैच जीत के मामले में किस देश को पीछे छोड़ दिया, बताइए। और हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन के क्षेत्रों की। देखिए कल का पहला प्रश्न था कि अंतरिक्ष में सबसे लंबे समय तक अकेले रहने का रिकॉर्ड रखने वाले किस सोवियत अंतरिक्ष यात्री का हाल ही में निधन हो गया? तो देखिए ये सोवियत अंतरिक्ष यात्री थे वालेरी पाल्को। और अगला है कि हाल ही में कितने राज्यों के बारह जनजातीय समुदायों को अनुसूचित जाति में शामिल किया गया है? तो देखिए पाँच राज्यों के बारह जनजातीय समुदायों को अभी हाल ही में एस टी यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स यानी कि अनुसूचित जनजाति में शामिल किया गया। इन राज्यों के नाम क्या-क्या हैं, इसको आप परसों का वीडियो देख के रिवाइज कर डालेंगे, ये आपका होमवर्क है। और तीसरा प्रश्न आपके लिए था कि भारत में सोलर फार्म स्थापित करने वाली पहली ई कॉमर्स कंपनी कौन बन गई है? तो देखिए ये कंपनी है अमेजॉन। और चौथा था कि हाल ही में किस राज्य ने पर्यावरण मंत्रियों के राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी की? तो देखिए पर्यावरण मंत्रियों के राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी गुजरात ने की थी। और पांचवा था कि 2022 में आयोजित अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन का मेजबान कौन रहा? तो गुजरात का जो सूरत शहर रहा ये अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन 2022 का मेजबान था। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। जय हिंद।